Hello everyone, I am Sidhartha Sankar Roy, PhD scholar in structural engineering. Welcome to my YouTube channel Exploring Civil, जिसमें हम सिविल इंजीनियरिंग के basic कॉन्सेप्ट्स के ऊपर डिस्कशन करते हैं। जो भी हमारा फ़र्स्ट ईयर के जो मैकेनिक्स के स्टूडेंट्स होते हैं, डिप्लोमा पॉलिटेक्निक स्टूडेंट्स, यहाँ तक कि बीटेक स्टूडेंट्स के लिए भी ये बहुत ज़्यादा एप्लीकेबल है। और धीरे धीरे हम इसमें और ज़्यादा जानेंगे स्ट्रक्चरल फील्ड में, क्योंकि मैं स्ट्रक्चरल फील्ड में काम करता हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आपका सारा जो कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि basic होता है, ये जो moment of inertia का हमारा अभी जो सीरीज चल रहा है वो भी बहुत ज़्यादा basic होता है, क्योंकि उसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा बहुत बहुत सारे काम आगे करना है, ठीक है। तो इसलिए तो चलिए हमारा ये जो आज का वीडियो है वो वही moment of inertia का पार्ट है, तो चलिए जान लेते हैं polar moment of inertia. So उससे पहले आपको टॉर्सन के बारे में थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। टॉर्सन क्या है? जैसे बेंडिंग होता है, बकलिंग होता है, वैसे ही टॉर्सन एक टाइप का मतलब method of application of load और लोडिंग होता है। तो आप देख लीजिए डेफिनेशन क्या है। Torsion is the application of twisting और turning force to an object. मतलब आप अगर डायग्राम देखोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। मान लीजिए ये दोनों ओर से मैंने इस ये जो बार है ना, इसको पकड़ के ऑपोजिट डायरेक्शन में घुमाया, ट्विस्ट अप्लाई किया। अब I am applying twisting, okay. So now I can say yes torsion is developed. अब समझ में आई कि टॉर्सन आखिर है क्या। चलिए अब थोड़ा देख लेते हैं कि डिफरेंस क्या है बेंडिंग एंड टॉर्सन के बीच में। ये देखिए बेंडिंग, ये एक बार हो गया। जनरली ये किस में होता है? आपका बीम में बेंडिंग होता है, हॉरिजॉन्टल मेंबर में, ठीक है। बकलिंग किस में होता है? वर्टिकल मेंबर में। आपका कॉलम, बकलिंग ऑफ कॉलम है ना, उसके बारे में हम अगर आप कमेंट करके बताओगे तो मैं बकलिंग ऑफ कॉलम के ऊपर जो यूलर्स बकलिंग थ्योरी जो है उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो ये बेंडिंग होता है हॉरिजॉन्टल मेंबर या फिर बीम के ऊपर। तो ये क्या है, ये देखिए टॉर्सन ऐसा होता है, ठीक है। ये बेंडिंग है, मतलब इस टाइप का सैगिंग या फिर हॉगिंग हो सकता है। ये हो गया टॉर्सन, मतलब ट्विस्ट, ठीक है। चलिए यहाँ पे ज़्यादा प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देख लीजिए। ये एक रूलर है, स्केल आप यूज करते हो ना, जस्ट इसको दोनों ओर से ऐसे पकड़ के ऑपोजिट डायरेक्शन में अगर आप घुमाओ तब ये क्या होगा, ट्विस्ट हो जाएगा। तब हम बोल सकते हैं कि हाँ यहाँ पे टॉर्सन अप्लाई हो रहा है या फिर टॉर्सन डेवलप हो रहा है, ठीक है। ये दूसरा एग्जाम्पल है, ये हमेशा हर कोई हर दिन करता है, अपने जो कपड़े हैं उसको धो के सुखाता है, उससे पहले उसके उसको हमें निचोड़ना होता है, तो वहाँ पे भी हम टॉर्सन ही अप्लाई करते हैं, क्योंकि हमारा जो हाथ है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में ये जो कपड़ा है इसको ट्विस्ट करते हैं। उससे क्या होता है, जो भी मॉइस्चर होता है वो ऊपर निकल आता है, बाकी काम ग्रेविटी कर लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया टॉर्सन, इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, ठीक है।
सो, अब आते हैं what is polar moment of inertia. तो असल में मैंने आपको टॉर्सन के बारे में इसलिए बताया कि polar moment of inertia इसको रेजिस्ट करने के लिए डेवलप होता है, ठीक है। मतलब रेजिस्ट करने के लिए जो भी आपका प्रॉपर्टी होता है एक सेक्शन का, वो polar, polar moment of inertia के टर्म में आपका डिफाइन किया जाता है। तो the polar moment of inertia is a measure of an object's ability to resist torsion. अभी बताया ना मैंने कि टॉर्सन को रेजिस्ट करने के लिए कितना एबिलिटी है एक मेंबर का या फिर एक ऑब्जेक्ट का, वो डिपेंड करता है उसका polar moment of inertia कितना है, ठीक है, उसके ऊपर। सो, क्या है, mainly cylindrical shafts. So mainly ये जो टॉर्सन है ये सिलिंड्रिकल शाफ्ट में यूज होता है, डेवलप होता है, ठीक है। सिलिंड्रिकल शाफ्ट क्या होता है, आप, आपने देखा होगा जो मोटर्स होते हैं, इलेक्ट्रिकल मोटर्स, उसमें जो रोटर होता है, मतलब जो रोटेट करता है ना सेंटर में, फिर उस, उसके जरिए हम गियर में उस रोटेशन को ट्रांसफ़र करते हैं, फिर उससे हम कोई पुली या फिर चेन हो गया उसको घुमाते हैं। तो जो रोटर होता है, सेंटर शाफ्ट जो होता है, वो हमेशा ज़्यादातर जो होता है वो सिलिंड्रिकल ही होता है। इसलिए मेनली आपका जो moment of, this polar moment of inertia deals with cylindrical shafts, okay, mainly. So आपका रेक्टेंगल हो सकता, थियोरेटिकली हम इसका मतलब आपका रेक्टेंगुलर सेक्शन हो गया, ट्रायंगुलर सेक्शन हो गया, सबका निकल सकते हैं, पर असल में रोटेशन के लिए हम सर्कुलर शाफ्ट ही यूज करते हैं मैकेनिकली, ठीक है। Whereas simple moment of inertia, मतलब असल में ये polar moment of inertia ये हो गया, फिर moment of inertia क्या हुआ, इसके बीच में डिफरेंस तो आपको समझना होगा ना। Simple moment of inertia is the measure of an object's ability to resist bending, mainly beams. So ये टॉर्सन को रेजिस्ट करने के लिए क्राइटेरिया है polar moment of inertia. Bending को रेजिस्ट करने के लिए जो भी आपका मेजर होता है वो होता है moment of inertia, मतलब सिंपल moment of inertia जो एम आई हम निकालते थे पहले, ठीक है। अगर moment of inertia के basic कॉन्सेप्ट के ऊपर आपका डाउट है तो उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाए हुए हैं, वहाँ पे जाके आप देख लीजिए। सो ये क्या होता है, जैसे ये मेनली सिलिंड्रिकल शाफ्ट में डेवलप होता है या फिर उसके साथ डील करता है, वैसे ही आपका moment of inertia जो है वो ज़्यादातर बीम के साथ डील करता है, क्योंकि बेंडिंग जो होता है वो ज़्यादातर बीम के ऊपर डेवलप होता है, टॉर्सन जो होता है वो सिलिंड्रिकल शाफ्ट। ओके, सो ये दोनों पॉइंट्स को आपको याद रखना होगा। नोट क्या है, मतलब इंपॉर्टेंट ये है कि polar moment of inertia J should not be confused with moment of inertia I. मतलब polar moment of inertia को ज़्यादातर जे उसका स्टैंडर्ड नोटेशन है।
ज़्यादातर बुक्स में जे ही दिया होगा, कभी-कभी आई सबस्क्रिप्ट पी ऐसे भी लिखा होगा, पर आपको जे कंसिडर करके चलना है। ये जे आई ये दोनों अलग चीज़ें हैं, इनके बीच में कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। चलिए polar moment of inertia J क्या है यहाँ पे देख लीजिए। ये एक सिलेंड्रिकल शाफ्ट है, ठीक है। मैंने इसको थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट के रूप में शो करने की कोशिश की है, ठीक है, क्योंकि टू डी स्क्रीन पे थ्री डी आप दिखा नहीं सकते, आप तो जानते ही होंगे, इसलिए ये हो गया जेड जेड एक्सिस। इसका क्रॉस सेक्शन मैंने यहाँ पे दिखाया है, ठीक है। अब आप सिविल इंजीनियरिंग के फील्ड के हो तो जान, जान पा रहे जान पा रहे, पा रहे होंगे कि असल में मैंने यहाँ पे क्या किया है, ठीक है। आ, सो, आ, ये हो गया आपका एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस, ठीक है। यहाँ बीच में जो रेड डॉट है ना, ये, ये जो जेड जेड एक्सिस है, क्योंकि ये तो परपेंडिकुलर हो जाता है यहाँ पे आके, तो इसलिए मैंने यहाँ पे रेड डॉट इसका दिखाया है। ये जो जेड जेड एक्सिस है वो this axis is just perpendicular to this plane, तो इसलिए it, it is red. Okay, so polar moment of inertia J कैसे निकलता है? यहाँ पे हमें आई जेड जेड निकालना होता है, ठीक है। Polar moment of inertia जो होता है, आपका नेम में देखिए क्या है, पोल है, ठीक है। पोलर मतलब पोल्स में। सो ये जो फिगर हो गया, ये जो सर्कल हो गया, इसका पोल कौन सा है, ये वाला, ठीक है। जैसे अर्थ का है नॉर्थ पोल साउथ पोल, उसी टाइप का ये जो आपका फिगर है, इसका भी पोल जो एक्सिस है, पोलर एक्सिस जो है वो कौन सा है, ये जेड जेड एक्सिस है ना, ये वाला पोलर एक्सिस है। तो अगर ये पोलर एक्सिस है तो उसके अबाउट में जो भी moment of inertia आएगा वो ही polar moment of inertia होगा, इसलिए आई जेड जेड ही polar moment of inertia होता है। आपका पैरेलल एक्सिस Theorem में आते हैं, नहीं sorry, perpendicular axis theorem. So perpendicular axis ये गलत है, ठीक है, कंफ्यूजन कभी कभी हो जाता है। असल में ये परपेंडिकुलर एक्सिस Theorem ही है, याद कीजिए I Z Z is equal I X X plus I Y Y. तो इसलिए आप सिंपली कहीं पे भी आप, आपको पूछा गया हो कि polar moment of inertia कितना है, सिंपली आपको पहले देखना होगा कि आपका X X Y Y axis में कितना है polar moment of inertia, उसको सिंपली आप फिर परपेंडिकुलर एक्सिस Theorem डाल दो उसमें, तो हो जाएगा polar moment of inertia, ठीक है। तो पोलर मतलब पोल में कितना, ठीक है, ओके। सो यहाँ अब हम कोशिश करेंगे कुछ डेफिनेशंस के बारे में समझने के लिए, ठीक है। Polar moment of inertia is defined as a measurement of a round bar's capacity to oppose torsion, ठीक है। ये अच्छा डेफिनेशन है। ये एक और है, the polar moment of inertia also known as second polar moment of area. नहीं, ये यहाँ पे ये बताया गया है कि polar moment of inertia जो है उसको second polar moment of area भी बोला जाता है। हाँ भाई, कुछ कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये सब पोलर है ना, इसको अगर हटा दो क्या हो रहा है, moment of inertia यहाँ पे हो रहा है तो सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया है, यहाँ पे अगर पोलर है तो यहाँ पे पोलर बैठ गया है और कुछ दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसलिए अगर moment of inertia सिर्फ moment of inertia बोले तो वो क्या होता है, सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया होता है। तो polar moment of inertia हो जाएगा second polar moment of area, यही है, ठीक है। अभी सबसे अच्छा डेफिनेशन मुझे जो लगा इसको मैंने डार्क यहाँ पे कर दिया है। The polar moment of inertia J is the moment of inertia of a cross section with respect to its polar axis, that is an axis at right angles to the plane of the cross section. मतलब जो भी ऑब्जेक्ट होता है उसको अगर, अगर हम काट के देखें, मतलब उसका क्रॉस सेक्शन, ठीक है, तो उसको जो राइट एंगल मतलब परपेंडिकुलर होता है ना, यहाँ पे देखिए ये है इसका क्रॉस सेक्शन, इसको परपेंडिकुलर कौन सा एक्सिस है, जेड एक्सिस है, पोलर एक्सिस, तो उसके अबाउट में जो भी moment of inertia होता है वही polar moment of inertia या फिर जे होता है। ये डेफिनेशन सबसे अच्छा मुझे लगा। आप चाहो तो ये छोटा वाला को याद रख सकते हो, चाहो तो इसे, ठीक है। Note, simply apply perpendicular Theorem to find polar moment of inertia J, ठीक है, ये तो मैंने पहले ही बताया है। सिंपली आपको परपेंडिकुलर एक्सिस Theorem से polar moment of inertia मिल जाएगा किसी भी सेक्शन का। तो चलिए एक एग्जाम्पल करके देख लेते हैं, ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। Calculate the polar moment of inertia of a circular shaft having diameter D, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी 10 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, 10 एम एम, 5 एम एम कुछ भी दे सकता है, इसलिए मैंने डी ले गया यहाँ पे लिया है। तो ये हो गया आपका सिलेंडर, ठीक है, सिलेंड्रिकल शाफ्ट। इसका क्रॉस सेक्शन क्या होगा, सर्कल होगा। तो यहाँ पे मुझे निकालना है क्या, polar moment of inertia, मतलब जेड जेड एक्सिस में आई जेड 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 मुझे चाहिए क्योंकि जेड जेड ये पोलर एक्सिस है। सॉल्यूशन में क्या होगा, we know for circular section I X X is equal to I Y Y. Circular section में आपका moment of inertia pi by sixty four D fourth both the axis, about both the axis होता है, ठीक है। अगर इसके बारे में कोई डाउट है तो पहला वाला वीडियो देख लीजिए, moment of inertia का मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है। तो ये I X S I Y दोनों ही सेम है, कितना है pi by sixty four D fourth. ये हमेशा सबको याद रखना होगा। छोटे छोटे जो फिगर्स होते हैं, रेक्टेंगल हो गए, स्क्वायर हो गए, ट्रायंगल हो गए, सर्कल हो गए, इन सारों के मैंने ऑलरेडी moment of inertia क्या होगा ये डाला हुआ है मैंने ऑलरेडी वीडियो, वहाँ पे आप जाके रट्टा मार लो या फिर नेट से डाउनलोड करके देख लो, एक टेबल आ जाएगा उसमें सारे दिए हुए हैं, इनको आप याद रखना होगा।
According to the definition polar moment of inertia क्या होगा, जे। सिंपली आपको क्या अप्लाई करना है यहाँ पे, परपेंडिकुलर एक्सिस Theorem ये अप्लाई कीजिए, I X S plus I Y Y कितना होगा, ये दोनों सेम है, मतलब two into pi by sixty four D fourth. I X S भी वही pi by sixty four D fourth है, आई वाई वाई भी उतना ही है, मतलब दो दुगना हो जाएगा। अगर दो हो गया यहाँ पे काट दीजिए इसको, ये pi by thirty two D fourth हो जाएगा, जो कि polar moment of inertia of circular shaft है। ठीक है, वैसे आपको रेक्टेंगुलर पूछा जा सकता है, ट्रायंगुलर कर लेना आप, बस एक्स एक्सिस में वाई एक्सिस में कितना आपका आ रहा है moment of inertia वो देखने के बाद आप आराम से परपेंडिकुलर एक्सिस Theorem डाल दीजिए तो फिर आ जाएगा। तो ये था polar moment of inertia. ये बहुत छोटा सा टॉपिक है पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके मैकेनिकल स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि उन्हें शाफ्ट, मशीन, मोटर्स, गियर उनके बारे में जानना होता है ना, इसलिए। तो सिविल इंजीनियरिंग के फील्ड के बच्चों के लिए भी इम्पोर्टेंट है ही, मैकेनिक्स के लिए भी है। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जो भी मैं और वीडियो इसके ऊपर लाऊं आपके पास वो पहुंच जाए, आपका दिमाग में जो भी डाउट्स है वो सब क्लियर हो जाए। Thank you.